पटना से इस वक्त की बड़ी खबर है जहां कुरकूरे फैक्टरी में भीशन आग लग गई है इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि किस तरह आग पूरे फैक्टरी को चपेट में ले लिया है और पूरे फैक्टरी जल रही है यह कुरकुरे फैक्टरी में लगी आग पटना सिटी की बताई जा रही है और यह फैक्टरी आरोबी के नीचे है जहां भीशन आग इस कुरकुरे फैक्टरी को चपेट में ले लिया है इस अग लगी में दसो लाक रुपे की नुकसान बताई जा रही है आग की त पर देज लबटे किस तरह कुर्कूरे फैक्टरी को जला कर खाक कर दिया है। दमकल की आठ गाडियां मौके पर पहुचकर आग पर काबू पाने में जूटी है। अब तस्वीरों में देख सकते हैं कि जर्दो जहद के बाद दमकल कर में किस तरह आग पर काबू पाने में जूटे हुए हैं। वो सुचना मिला PIR से कि पटना साइब रेलवे स्टेशन के पास आरो के पास एक कुर्कूरे की फैक्टरी में आग लगी थी और आग बहुत भ्यानक थी। इसमें फोरविलर घारी बेर जल चूकी है और हम लोग दो छोटी गारी म्ती वाली लेका हैं। दो लोथीपूर से बारी आई हैं। पतानी यह तो जनकाडी नहीं आग लगने के बाद हमको मकानमालिक द्वारा जयां काड़ी मिलिकी औरा आग लखा हुआ। क्या करण लगा आने के बाद क्या देख रहे हैं आने के बाद सब कुछ जला हुआ तो देखेंगे क्या इसमें कुछ बचाई नहीं बस पांट साथ तीना तेल बचा हुआ है वही बो भी हिट किया हुआ कि अधिया नाम हुआ जीतेंद्र कुमार कि यह हुआ तो देखें कर खाने में गैरेज के बगल में कर खाने थे उसमें धूआ उठ रही है तो हम अपने दोस्त थांगी को बोले दखो लगते आग लगका हुआ है चलतो हम लोग पता करते हैं तो देखें कि बहुत भ्यंकर तो हम लोग गूगल पर चौक थाना को कॉल किये चौक थाना वहले बोले ठीक है मैं हुआ आदमी को अगनी सेबख बला के कॉल है कि बैपास थाना दो बड़े आए दो छोटे आए जिसमें बैपास थाना महादेवास थान थाना भी आए सब सर से बात हुई लगले बिजली सब्सक्राइब लाग रहे थी बहुत बाड़ बाड़